हाल ही में शिंदे फडणवीस सरकार के पहली मंत्रिमंडल का विस्तार हुआ और मंत्रिमंडल विस्तार के बाद मंत्रिमंडल में जगह मिलने वाले नेताओं से ज़्यादा जिस मंत्री का नाम सबसे ज़्यादा चर्चा में रहा वो शिंदे गुट के संजय शिरसाट का नाम। चर्चा में रहने की दो वजह हैं। पहली वजह ये कि मंत्रिमंडल विस्तार के बाद उनके नाराज़ होने की खबर आ रही थी और अब दूसरी वजह ये कि संजय शिरसाट ने कल ही के दिन उद्धव ठाकरे को जो है वो कुटुंब प्रमुख बताया है। हालांकि उनका ट्वीट जो था उन्होंने 10 मिनट के बाद ही डिलीट कर दिया। उसके बाद कयास लगाए जा रहे हैं कि शिंदे गुट में मंत्रिमंडल के बाद जो है जो विधायक जो जुटे थे शिंदे के साथ उनमें दूरियां जो है बढ़ती जा रही है, नाराज़गी जो है वो बढ़ती जा रही है। इन सब पर बात करने के लिए हमारे साथ दिलीप मामा लांडे मौजूद हैं। आप शिंदे गुट के विधायक हैं और मौजूदा सरकार में आप जो है वो शामिल हैं। जिस तरीके से संजय शिरसाट की जो नाराज़गी है मामा, वो अब खुले तौर पर सबके सामने आ रही है। और ट्वीट की अगर मैं बात करूं तो उनका ट्वीट था जिन्हें उन्होंने 10 मिनट के बाद ही डिलीट कर दिया। ट्वीट ये था कि उद्धव ठाकरे को उन्होंने maharashtra के कुटुंब प्रमुख के तौर पे बताया था। तो इससे हम क्या समझें?
देखिए, <clears throat> मेरे को जो मालूमात है वो आपको बता रहा हूँ। आदरणीय एकनाथ शिंदे साहब, maharashtra के मुख्यमंत्री, उनके साथ उनके ऊपर भरोसा रख के, उनके ऊपर विश्वास रख के जो 50 एमएलए उनके साथ में है, उसमें से कोई भी नाराज नहीं है। आप जिनकी बात कर रहे हैं वो उनके साथ में कंधा को कंधा लगा के काम कर रहे हैं। आप जिस ट्वीट की बात कर रहे हैं, हो सकता है गलती से पुराना ट्वीट किसी के हाथों से, हमारे सोशल मीडिया के काम करने वाले हमारा कार्यकर्ता रहता है, उसके हाथ से गया होगा और उसने एक सेकंड के अंदर वो डिलीट कर दिया। आपके माध्यम से भी हमारा नाम कभी-कभी गलत पब्लिक के सामने जाता है। आप कभी-कभी Dilip Lande के जगह पे दिलीप लांडगे भी बोलते, लेकिन बाद में आप उसको रिपीट करके भेज देते कि नहीं वो Dilip Landge नहीं Dilip Lande है। ऐसे गलती से गया होगा। लेकिन शिरसाट साहब के बारे में मैं आपको कहना चाहता हूँ कि शिरसाट साहब आज भी, पहले भी बहुत मेहनत कर रहे थे स्टार्टिंग डे से, आज भी शिंदे साहब के लिए, सरकार को आगे बढ़ाने के लिए, सरकार के साथ और लोग ज्वाइन करने के लिए शिरसाट साहब काम कर रहे हैं। आपको थोड़े दिन में ही शिरसाट साहब और लोगों को साथ में लेके आके दिखाएंगे।
मामा, आप कह रहे हैं कि ये गलती से हुआ होगा, लेकिन क्या हम इसको ये तो ना समझे कि आ, ये जानबूझ के किया गया है, क्योंकि एक प्रेशर टैक्टिक जो है वो बनाया जाए ताकि जब दूसरा मंत्रिमंडल मंत्रिमंडल जब विस्तार हो तो उसमें जो है जगह पक्की हो जाए।
हम 50 लोगों ने आदरणीय शिंदे साहब को कहा था कि आप maharashtra के सीएम बन जाओ, उसमें हम खुश हैं। और उसी तरह से शिंदे साहब ने सीएम बनने के बाद कहा कि मैं अकेला सीएम नहीं है, जो 50 लोग मेरे साथ में आए, मेरे ऊपर विश्वास रखा, भरोसा रखा, वो 50 लोग maharashtra के सीएम है, ऐसे समझ के मैं उनको साथ में लेके काम करूंगा।
तो आपके कुटुंब प्रमुख कौन है, उद्धव ठाकरे के शिंदे साहब?
देखिए, हमारा नेता आदरणीय एकनाथ शिंदे साहब है, हम maharashtra के सामने कहा है और हम उनको लेके maharashtra की सेवा कर रहे हैं।
कुटुंब प्रमुख कौन?
नहीं, नहीं, एक बात सुनिए, देखिए, शिवसेना ये एक कुटुंब है, उसके प्रमुख हमारे आदरणीय शिवसेना प्रमुख बाला साहेब ठाकरे। हम पहले से मानते, आज भी मानते, कल भी मानेंगे। ये हमारे दैवत है, दैवत रहेंगे और हमेशा के लिए रहेंगे।
तो आप स्वर्गीय बाला साहब ठाकरे का नाम लेकर इस बातों का खंडन करना चाह रहे हैं कि, आ, शिंदे गुट में जो है सब कुछ ऑल इज वेल है।
आदरणीय शिवसेना प्रमुख बाळासाहेब ठाकरेचा आशीर्वाद आमच्या डोक्यावरती आहे। आदरणीय दिघे साहेबांची प्रेरणा आमच्याबरोबर आहे। या दोघांच्या आशीर्वादाने आदरणीय मा-, माझे नेते महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे साहेब आम्हाला 50 लोकांना आणि भाजपातील सर्व आमदारांना महाराष्ट्रातील सर्व जनतेची सेवा करण्यासाठी एक ताकदीने आम्हाला सर्वांना घेऊन पुढे चालतील याची आम्हाला खात्री आहे।
आपकी कोई उम्मीद, आशा, महत्वाकांक्षा?
माझी मेरी अपेक्षा, मेरा ख्वाब, मेरा सपना ये था कि एक जनसामान्य का नेता, एक किसान का बेटा, सभी लोगों को विश्वास में साथ में लेके काम करने वाला एक नेता हमको मिलना चाहिए। वैसा एकनाथ शिंदे साहब इस maharashtra का मुख्यमंत्री बनना चाहिए। ये मेरा ख्वाब था, मेरा ये सपना था, वो पूरा हो गया है।
मामा, एक अंतिम सवाल, सवाल ये कि कल, आ, शिंदे गुट के नेता जो हैं सदा सरवणकर, वो कहते हैं कि प्रति शिवसेना भवन जो है वो बनाया जाएगा और आज जो है वो, आ, शिंदे गुट का पहला, आ, शाखा जो है उसका उद्घाटन किया जाता है मानखुर्द में। क्या कुछ संकेत देना चाह रहे हैं?
हमारा पार्टी का लोगों के संपर्क के लिए ऑफिस होना चाहिए। हर विभाग के अंदर, जैसे हम चांदिवली विधानसभा में काम करते हैं तो चांदिवली विधानसभा के अंदर लोगों को मिलने के लिए एक ऑफिस होना चाहिए। वो ऑफिस बनाने की काम हम करेंगे। वैसा दादर में सदा सरवणकर साहब है, दादर एक maharashtra का लोगों को मिलने के लिए एक सेंट्रल प्लेस है, इसलिए वहाँ पे पार्टी के नाम पे एक बड़ा ऑफिस होना चाहिए। वो बनाने की कोशिश वहाँ पे सरवणकर साहब के माध्यम से हमारे पार्टी के नेता आदरणीय मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे साहब maharashtra के लेवल पे वहाँ पे एक ऑफिस बना रहा हूँ।
ठीक है, तो ये शिंदे गुट के नेता हैं दिलीप मामा लांडे, इन्हें आपने साफ तौर पे सुना। इनका कहना है कि शिंदे गुट में कहीं भी कोई किसी से नाराज़ नहीं है, इस वक्त तक जो है सब कुछ ऑल इज़ वेल चल रहा है। कैमरामैन जावेद के साथ कृष्णा ठाकुर, एबीपी न्यूज़ मुंबई।